बच्चों की तीन फेवरेट चीज़ों से बना केवल पाँच मिनट में बिना गैस जलाए ये सुपर टेस्टी और मिनी केक्स आपने बच्चों को दे दिया ना तो न्यू ईयर हो, क्रिसमस हो, बच्चों यही डिमांड करेंगे, उनको इतना पसंद आएगा। बिना ओवन, बिना अंडे के एकदम क्विक ये बनने वाला केक आपको बहुत पसंद आएगा। चलिए देख लेते हैं। जिसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तेरह पीसेस ब्रेड के लिए हैं, वो भी Brown Bread, जो कि वाइट ब्रेड के कंपेरिजन में थोड़ा हेल्दी तो होता है। जब मैंने थोड़े कुछ बड़े कट कर लिए हैं, थोड़े कुछ छोटे छोटे पीसेस करे हैं। तो मैंने एक कटोरी का मेजरमेंट लिया था, उसी से कट कर लिया है, एक छोटी कटोरी से और एक बड़ी कटोरी से। तो चलिए बना लेते हैं। अब उसके बाद मैंने यहाँ पे एक ओरियो बिस्किट लिया है, जो कि बच्चों को बहुत ही पसंद आता है, तो आप कोई भी चॉकलेट बिस्किट ले सकते हैं। उसके बाद मैंने एक यहाँ पर Dairy Milk ली है, इसकी जगह आप कोई भी चॉकलेट ले सकते हैं, जिससे मैं इसको डेकोर करने वाली हूँ। तो अब मैंने Dairy Milk को अच्छे से यहाँ पे ग्रेट कर लेना है। तो इससे हम क्या करने वाले हैं आगे मैं आपको बताऊंगी। बहुत ही बढ़िया इससे केक आपका बनने वाला है। तो ये देखिए अच्छे से ग्रेट कर लेंगे और फ्रिज में रख देंगे। अगर आपको लग रही थोड़ी गर्मी है तो फ्रिज में रख दीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, जो ये हमारे बिस्किट्स हैं ना, तो बिस्किट की सारी क्रीम को अच्छे से निकाल देना है। तो यहाँ पे तो काफ़ी ठंड पड़ रही है, तो जो बिस्किट की क्रीम्स है ना वो अच्छी ड्राई है, देखिए ईजिली नहीं निकलेगी। तो इसको जैसे ब्रेक हो रही है ना, ब्रेक हो जाए दीजिए। मैं इसका बढ़िया सा सोल्यूशन आपको देने वाली हूँ, क्योंकि क्रीम है ना, बच्चे बढ़िया चाट चाट कर खाते हैं ना, तो ये तो केक में लगनी ही चाहिए। तो बस पहले आप इसको जिस तरीके से निकालें उस तरीके से आप इसको निकाल लीजिए। उसके बाद हमें क्या करना है, जो बिस्किट्स हैं उनको बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़िएगा, ताकि इसको पीसने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और ईजिली ये ग्राइंड भी हो जाएगा। अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं पहले सारे बिस्किट को, बढ़िया सा स्मूथ पेस्ट बनाते हैं। ये देखिए अब एक इसका बढ़िया सा डिप बनाना है ऊपर से अच्छे से डेकोर करने के लिए। तो मैंने थोड़ा थोड़ा सा ग्रेजुअली मिल्क ऐड किया है। इसका सेमी थिक हमें चॉकलेट डिप बना के रेडी करना है। देख सकते हैं ना कितना इजी ये ब्रेड का केक है, बिना ओवन बिना बेक किए आप इसको बना सकते हैं। तो बहुत ही रनी कंसिस्टेंसी का ना बनाएं, नहीं तो जब इसको आप स्प्रेड करोगे ना तो वो गिरता है। तो बिल्कुल इस कंसिस्टेंसी का आपको बनाना है, आप देख लीजिए सेमी थिक होना चाहिए, ना ज़्यादा रनी ना ज़्यादा ड्राई। अब आपको क्या करना है कि ये जो बीच वाली क्रीम थी ना, तो मेरी तो पूरी ब्रेक हो गई थी, तो मैंने क्या किया इसको अच्छे से डो फॉर्म में मैश कर लिया था। उसके बाद छोटी छोटी सी बॉल्स बना लिए। अगर वो ईजिली निकल जाता तो आप उसका कोई भी शेप दे सकते थे और ऐसे केक के ऊपर स्प्रेड कर सकते थे, बट नहीं है तो आप इस तरीके से डो बना के छोटी छोटी बॉल्स बना लें। बस आपको केक बनाना है तो बस हल्का सा इसको ऐसे चॉकलेट डिप से यहाँ पे कोट कर लेंगे, जैसे क्या होगा हमारे जब केक बनाएंगे ना वो फिक्स हो जाएगा, वो इधर उधर भगेगा नहीं। बस तो एक लेयर मैंने रख दी। अब हमें क्या करना है, इसको शुगर सिरप बना के रखा था, दो चम्मच शक्कर में पानी डालकर हल्का हल्का लगाएंगे, ज़्यादा ना लगाएं, नहीं तो क्या होगा ना कि ये गीला हो जाएगा। अब आपको फोर लेयर तक ऐसे ही करना है, पहले शुगर सिरप, ऊपर से अच्छे से चॉकलेट को कोट करना है। तो नीचे की लेयर में थोड़ा कम चॉकलेट आप कोट करेंगे तो चलेगा, लेकिन ऊपर की लेयर में बढ़िया सा कोट होना चाहिए। तो चारों लेयर के साथ पहले हम ऐसे कर लेते हैं। आप कितनी भी लेयर का ये केक बना सकते हैं, पर फोर लेयर काफ़ी अच्छा लग रहा था तो मैंने बस उतना ही बनाया। ये देखिए, तो आप अच्छे से चार लेयर बनाने के बाद इसको चारों तरफ अच्छे से कोट करेंगे। इतनी आसानी से ये कोट हो जाता है इस ग्रीस वाले ब्रश से, तो आपको हाथ की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चम्मच से अच्छे से नहीं स्प्रेड होता, इससे इवनली स्प्रेड भी होगा। आपकी जो प्लेट्स है ना वो बहुत ज़्यादा नहीं ख़राब होगी, और जो डिप है ना वो बहुत ज़्यादा मैंने पतला नहीं बनाया था, तो ईजिली बहुत अच्छे से स्प्रेड हो जाता है। हार्डली फाइव मिनट लगेगा। तो बच्चों को आप ऐसे छोटे छोटे बना के दीजिए, वो देख के ही खुश हो जाएंगे, थोड़ा नए तरीके का केक। और बस ऐसे बना लिया है। तो मैंने तीन छोटे छोटे केक और बना लिए हैं, इनको मैंने थ्री थ्री लेयर्स में बनाए थे। इनको दस मिनट के लिए फ्रिज में रख देते हैं, और दस मिनट में फ्रिज में रखने के बाद ये हल्के से ड्राई हो गए हैं। तो अब हमें क्या करना है, जो हमने बढ़िया सी ग्रेट करके रखी थी ना Dairy Milk, उससे इसको अच्छे तरीके से कोट करना है। तो इसे कोई कह ही नहीं सकता कि ये ब्रेड से बना हुआ मिनी केक है। तो आप बाज़ार में जाओगे ना, इस तरीके के छोटे छोटे आपको केक्स मिल जाएंगे। तो ये देखिए, अभी मैंने क्या किया, एक कार्ड लिया, कोई भी कार्ड ले सकते हैं इसी बड़ी आसानी से, क्योंकि राउंड शेप रहता है ना तो उसमें ऐसे किनारे कोट करना बड़ा ही मुश्किल होता है। तो ये बहुत ही सीक्रेट टिप्स है कि आप इसको इस तरीके से अच्छे से कोट कर सकते हैं। तो बस अब मिनी केक्स को बड़ी आसानी से इसे उठा सकते हैं, ये देखिए, है ना। तो अब अगर बड़ा केक बनाते हैं तो आप उसको ऐसे उठाएंगे तो वो ब्रेक हो जाता है। तो छोटे-छोटे केक्स बनाइए, उठा भी सकते हैं और बच्चों को ऐसे दीजिए। अब डेकोरेशन तो आप अपने हिसाब से कैसे भी कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया, जो चॉकलेट बॉल्स थी ना क्रीम वाली, उसको बस इस तरीके से रख दिया है। अब बच्चों की बहुत ही फेवरेट फेवरेट चीज़ है, जैसे मैंने यहाँ पे Gems लगा दिया, आप चेरी लगा सकते हैं, आपको जो पसंद हो वो लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ Gems लगाया कि बच्चों को बड़ा ही पसंद आता है Gems. तो बढ़िया सा आपका केक तो बन के रेडी है। ऐसे मैंने बिल्कुल छोटे वाले मिनी केक्स को भी डेकोर कर लिया है, मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, आप बच्चों को ऐसे देंगे ना तो बच्चे बहुत शौक से खाएंगे, तो बहुत बहुत पसंद आएगा। तो न्यू ईयर में क्रिसमस हो तो आप उनको ये ज़रूर बना कर दें, कम टाइम में भी बिना बेक किए बहुत पसंद पसंद आएगा। तब तक के लिए आप जाकर ट्राई करें। Bye, thanks for watching my video.